Hello guys, welcome back to Solution Mitra. So आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो। हमें सॉल्व करना है जो हमें दे रखा question e to the power sine x minus e to the power minus sine x minus four equal to zero. ये हमें एक क्वेश्चन दे रखा है। हमें क्या करना है, इसके सॉल्यूशन फाइंड करने हैं, यानी कि सॉल्यूशन फाइंड करना तो एक्स की वैल्यू आप पता करो, ये हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। तो कैसे फाइंड करेंगे जी, सबसे पहले देखिए हमें, हम क्या करते हैं इसमें जो ये वाली टर्म है ना, ई, ई की पावर वाली टर्म, इसको हम क्या करते हैं, कुछ मान लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम ये मानते हैं कि जो ई की पावर साइन एक्स है, हमने ई की पावर साइन एक्स को हमने क्या मानना, वाई के बराबर माना, putting e to the power sine x equal to y. अब यहाँ पे देखो इनको अगर हमने वाई माना है तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगी, ये जो नई इक्वेशन मिलेगी हमें वो हो जाएगी हमारी, यहाँ पे e to the power sine x की जगह पे हमने वाई रखा, minus e to the power minus sine x की जगह पे क्या रखना पड़ेगा, y to the power minus one रखना पड़ेगा, माइनस का फोर इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी इसी चीज़ को मैं लिखना चाहूँ तो ये ऐसे लिखी जा सकती थी, y minus one by y minus four equal to zero. आप यहाँ से इसको सॉल्व करोगे, वाई का इधर मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या बचेगा वन, यहाँ पे क्या बचेगा माइनस का फोर वाई इक्वल टू, इधर ये सारा का सारा बट्टे में क्या होगा, इनके वाई होगा और वो वाई इधर जाएगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो वो क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है। तो ये कुल मिला के हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन द्विघात समीकरण मिल गई, y square minus y minus one minus four y equal to zero. यानी इसको थोड़ा रीअरेंज करोगे आप तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है, y square minus four y minus one equal to zero. अब यहाँ पे हमें इसके जो आ, आपको वो निकालने, इसके रूट निकालने इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, तो हम श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, y की वैल्यू हो जाएगी माइनस बी, यानी माइनस बी, बी किसे डिनोट करते हैं तो y का कोफिशिएंट होगा, जो बीच वाले का कोफिशिएंट होता है। तो ये हो गया माइनस बी, यानी कि minus of minus four plus minus हो जाएगा हमारा root of b square, b square यानी कि माइनस फोर का स्क्वायर, माइनस फोर का स्क्वायर और minus b square minus four a c, four a c, four into a, a यानी कि जो वाई स्क्वायर वाली टर्म है उसका कोफिशिएंट कुछ नहीं है तो वन दिखा सकते हैं, four into one into c, c क्या है, सी तो माइनस वन है ही, तो सी की वैल्यू हमने माइनस वन रखी। साइन का ध्यान रखना जरूरी है। डिवाइडेड बाई क्या हो जाता है, twice of a, twice of a, two into a, a यानी कि जो ये वाला कोफिशिएंट है वाई स्क्वायर का, तो टू इंटू वन। इसको आप सॉल्व करोगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा प्लस का फोर प्लस माइनस अंदर क्या बचेगा रूट, और ये बचेगा चार चौको कितना हो जाएगा प्लस का सिक्सटीन हो जाएगा, और ये माइनस माइनस का साइन आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो ये कितना हो जा रहा है फोर और वन कितना हो गया फाइव हो गया, sorry sorry four into one कितना हो गया फोर, फोर वन जो फोर, चार एकम चार, और ये माइनस माइनस का प्लस हो गया तो ये सिक्सटीन प्लस फोर हो गया, और नीचे हो गया टू इंटू वन कितना हो गया टू। तो ये फाइनली ये वाई बराबर कितना आ रहा है, ये आ रहा है आपका फोर प्लस माइनस रूट के ट्वेंटी, रूट के ट्वेंटी डिवाइड बाई क्या हो जाएगा टू। और आपको पता है कि रूट के ट्वेंटी यानी कि इसको हम लिख सकते हैं आपका फोर इंटू फाइव लिख सकते हैं। ये हो जाएगा four four plus minus root के फोर इंटू फाइव और रूट के फोर आप जानते हो कि उसकी वैल्यू कितनी होती है, टू होती है, तो वो हम बाहर ले सकते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार से बच रहा है four plus minus two root five divided by two. Two से ये हम अलग अलग डिवाइड कर देंगे टू से, पहले टू से फोर को डिवाइड किया तो ये बचा टू प्लस माइनस और ये इससे डिवाइड हुआ तो ये बचा रूट फाइव। तो हमारे पास दो यहाँ पे जो हमारे पास रूट हैं, वाई की वैल्यू दो आई, एक आई हमारी वाई की वैल्यू कितनी, एक हमारी वाई की value I two plus root five, एक आई हमारी वाई की वैल्यू कितनी, टू माइनस रूट फाइव, एक बार प्लस का साइन एक बार माइनस का साइन, दो वैल्यू हमें वाई की मिली। और वाई हमने किसको माना था, वाई हमने यहाँ पे देख लो, वाई हमने किसको पुट किया था, e to the power sine x को पुट किया था। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, वापस वाई की वैल्यू पुट करते हैं, e to the power sine x बराबर टू प्लस रूट फाइव, और यहाँ पे हमारा बचा e to the power sine x बराबर टू माइनस रूट फाइव। अब यहाँ पे देखिए कि हमारे पास जो साइन एक्स होता है उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, साइन एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, साइन नाइन्टी पे होती है, वन होती है, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू आपको पता ही है, साइन का जो फंक्शन होता है वो जीरो से लेके वन तक ऑसिलेट करता है, मिनिमम वैल्यू जीरो होती है उसकी और मैक्सिमम नहीं नहीं माइनस वन से लेके वन तक ऑसिलेट करेगा, माइनस वन से लेके प्लस के वन तक जाएगा, ठीक है। तो मिनिमम वैल्यू माइनस वन होती है और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, प्लस का वन होगी। तो यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे हमारा अगर मैं मैक्सिमम वैल्यू देखना चाहूँ इसकी तो ई टू द पावर क्या होना चाहिए, साइन एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन हो सकती है। तो e to the power one बराबर क्या हो जाएगा, टू प्लस रूट फाइव, कितना हो जाएगा, टू प्लस रूट फाइव हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए आप लोग कि मैक्सिमम वैल्यू हमारे कितना आ रहा है, ई आ रहा है ना, और ई की वैल्यू कितनी होती है, ई की वैल्यू आप लोगों को पता होना चाहिए। E to the power one का मतलब हो गया e, e to the power one का मतलब हो गया, या मैं ऐसे ही ऐसे लिख सकता हूँ e, e to the power one का मतलब हो गया ई होगा ना, तो ये e two plus root five equal to e हो गया। अब यहाँ पे जो ई होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, आपको पता है कि हम ई को यूलर नंबर कहते हैं और इसकी वैल्यू होती है, इसकी value two point seven one ऐसे कुछ होती है, टू पॉइंट सेवन वन, और ये चलती रहती है, मतलब ये क्या बोलते हैं इसे, अशांत अनावर्ती टाइप का दशमलव प्रसार है, ये चलती जाएगी टू पॉइंट सेवन वन, ज़्यादा डॉट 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 बहुत सारी लंबी होती है। तो यहाँ पे देखो हमारे पास टू प्लस रूट फाइव ये दे सकता है, आप देखो ये condition two plus root five दे सकती है, टू रूट फाइव की वैल्यू भी क्या होगी, टू पॉइंट समथिंग होती होगी, तो ये टू प्लस टू तो वैसे भी फोर पॉइंट समथिंग देगा, तो ये तो इक्वल कभी नहीं हो सकते हैं, two plus root five equal to e नहीं हो सकता है। इसका मतलब कि जो ये वाला है टू प्लस रूट फाइव, ये तो हमारा इसका जो हमारा रूट है वो नहीं हो सकता है, ये हमारा क्या नहीं हो सकता है, इसका रूट नहीं हो सकता है।
और ये दूसरे केस में देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा टू माइनस, हमने कहा था रूट फाइव की वैल्यू कितनी होती है, टू पॉइंट समथिंग कुछ ना कुछ होती होगी। तो इस हिसाब से अगर मैं इसमें घटाऊँ तो यहाँ तो मुझे माइनस का जीरो पॉइंट वन कुछ भी ऐसा मिल रहा होगा, माइनस में कुछ ना कुछ वैल्यू जो माइनस में मिल रही है मुझे टू माइनस रूट फाइव। और हमने कहा था कि इसकी मिनिमम जो वैल्यू है वो कितनी हो सकती है, वो अगर आप ये मानो साइन एक्स की वैल्यू माइनस के वन भी रहती है, आप ये मान लो कि साइन एक्स की वैल्यू हमने कहा था ना minus one zero minus one से लेके प्लस वन तक ऑसिलेट करती है, तो मिनिमम वैल्यू माइनस वन हो सकती है। तो आपने कहा कि मैं मिनिमम वैल्यू रख के देखता हूँ, तो ई टू साइन एक्स की मैंने कहा कि मिनिमम वैल्यू माइनस वन आ गई, तो ये e to the power minus one का मतलब हो गया e one over e, one over e का मतलब हो गया वन बाई ई की वैल्यू। अभी हमने कहा था यूलर नंबर कितनी होती है टू पॉइंट सेवन वन। अगर मैं इसमें भी डिवाइड करके भी देखूँ तो जब मैं पॉजिटिव से डिवाइड कर रहा हूँ वन को तो ये जीरो पॉइंट जीरो जीरो कुछ ना कुछ ऐसा दे रहा होगा, लेकिन क्या होगा पॉजिटिव में होगा, कुछ ना कुछ क्या होगा पॉजिटिव में होगा। तो नेगेटिव वैल्यू तो इसकी कभी भी नहीं मिल सकती है, इसका मतलब ये भी इसका सॉल्यूशन नहीं हो सकता है। तो हमारे जो दोनों के दोनों रूट हैं वो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी उसके दोनों के दोनों root two plus root five और टू माइनस रूट फाइव दोनों के दोनों इसके सॉल्यूशन नहीं दे रहे। तो इसका मतलब है जो ये हमारी इक्वेशन थी, जो ये हमारी इक्वेशन थी, कौन सी इक्वेशन थी, e to the power sine x minus e to the power minus sine x minus four equal to zero, इसके हमारे पास कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। हमारे पास क्या है, कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। अभी हमने फुलफिल जो कंडीशन थी वो फुलफिल करानी चाहिए, लेकिन देखो दोनों कंडीशन में हमारे पास जो हो रहा है, जो रूट्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो हमारे जो ये इक्वेशन है उसको फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये दोनों के दोनों इसके रूट नहीं है। तो इस प्रकार से इस जो हमारी इक्वेशन है इसके कोई भी हमारे पास क्या है रूट उपलब्ध नहीं है। तो I hope जो कॉन्सेप्ट था वो आप समझे होंगे। तो आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और अगर आपको चैनल, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमें इसी प्रकार की वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.